इंडिया ने अनाउस कर दिया जी टीटों के सीरीज जो बंगलादेश का अगेंस्ट है लड़कों के नए चेरे देखें अच्छा लगा इस तरह बनाई जाती है टीम अनफॉर्चुनेटी आपको पता है न हमारे मुल्क में कोई अपनी जगा छोड़ता नहीं है चाहे निप के इंडियन स्कॉर्ड का एलान कर दिया गया है और धांसू किसम की टीम बनाए है इंडियन सेलेकर्स इस कॉड़ को देके नहीं मुझे एक चीज समझाई है आई तक टीटोंटी में खिलाओ यंगसर्स को मतरब इंडिया ने फिर मुका दे दिया यंगसर्स को लेकिन हम आर पर अपनी टीम को IPL में मैचेज जितवाय थे and he was too good. प्रेशर कुकर बोर्ड आप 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 कब करोगे तो फास्ट बॉलिंग में जो फास्ट है तो फिर फास्ट के नाम के साथ इंसाफ होना चाहिए एक सो पचास प्लस वाला जो फास्ट बॉलर होता है तो फास्ट तो उसी को कह के वैसे मज़ा आता है तो मायंक यादव he is there fit हो प्रेंगे आप जूनियर के लोग परफॉर्म करों नश्कार दोस्तों जहें दोस्तों कल राथ बंगलादस के खिलाव भारत की यंग टीटन्डी स्वार्ट का अनौन्स कर दिया है जिसमें आप देखे कि यंग प्लेयर ज्यादा है और पहली बार हमको मायंक यादव हमारे देखने को मिलागा जो की बहुत बड़ी बात है कि उनको उपर एक ट्रस्ट है कि वो अच्छा करेंगे और उनको करना भी चाहिए और इसके बात अगर देखे तो हरसी तराना भी आ गया है ने अनौन्स कर गिया है जी जो बंगलादस के लड़कों के लड़के की लड़को ये इंडिया ने जो टीम बनाई है ना ये 2026 का वर्ड़का पे ना उसको देखते वे बनाई है इसलिए आपने देखा जस्वाल भी नहीं है इसमें इसमें गिल भी नहीं है मैं भुमरा की तो बात ही नहीं करा जड़े जा अकसर पटेलिंग की तो बात ही नहीं करा अगयर भी नहीं है तीम बनाई वो लड़के जो देखना भी चाहरा है उन्हें और अपने होम ग्राउंड पे फुल इंशॉरंस देने के जाउब खेलो इस तरह बनाई जाती है टीम अनफरचनेटली आपको पता है न हमारे मुल्क में कोई अपनी जगह छोड़ता नहीं है चाहे निपाल से मैचो चाहे किसी भी टीम से मैचो यह होता है इस स्ट्रॉंग ओल यह होती है स्ट्रॉंग मैनिपेंट इस्ट्रॉंग सेलेचन कर्मीटी विलकुल नाई टीम और एक शजादा तो आया क्या को उसके नहीं है बहुत खुशी हो दिए देखो देखो कौन आया बहुत खुशी हो दूआ यह हम अल्ला दाला कहते हैं आप उपर वाला उसको फिट रखें सुर्या कुमार को कप्तान रखें जिए उन्होंने रखना था बड़ी बात है वाइस इसके लिए भी सीरीज है नितिश कुमार रेडी यह यह आया है कि मिलका बच्चा अलाउंडर इसके बास शीवम डूबे है वाशिक सुंदर रभी बिश्णोई ओहो जितिश है इसमें जितिश शर्मा सेक्ड़ में खिट को है अर्श दीप है हार्शिक राना और माय अंक य इसे मेंटोर तो यह इंडिया ने मिसाल देदी है देखो जी हम इंटरनेशनल टीम इस तरह बनाते हैं कब आईड़ा हमारे हमारे में इसा सिस्टम के हमारी भी सीनियर रेस्ट करेंगे आप जूनियर कहलो परफॉर्म करो बंगलादेश के अगेंस्ट तीम टीट्वंटी इ चीरीज के लिए टीम इंडिया मैंके इंडियन स्कॉर्ड का इलान कर दिया गया है और धांसू किसम की टीम बनाए हैं इंडियन सेलेक्टर्स लास्ट बट नॉट लीस्ट लास्ट नाम बड़ा इंटरस्टिंग है यह है मायक यादव फोन लगाओ जरा हारिस रौफ को कर उसने जब मारने शुरू किये ना 145 147 150 150 प्लस सरकार यह जो जबड़ा है ना जबड़ा यह वाला लोगों का ना मैंने जमीन के साथ लगते वे देखा कि एक इंडियन पेसर और यह स्पीड आपके सामने यादव जी ने आकर अन्नी डाल दी थी भाई और इस बंदे ने अन्नी डालनी थी यह रॉट टैलेंट है यह प्योर रॉट टैलेंट है वो तो फिर जहरी बात अब इतना पेस हो और अच्छा खासा अब जिसे कहते हैं लंबा चोड़ा है तो इतना लंबा चोड़ा आपका जिसे कहते हैं जुसा हो फिर उपर से 150 की प्लस की आपकी स्पी हो तो इसकी स्पीड के बार में तो शुय बखतर ने कहा था ना कि तोड़ देगा यह रेगुलर हो गया तो यह मेरा टैकर तोड़ देगा फास्ट वो जिसे कहते हैं बॉल इन क्रिकेट का हंडर्ड बाइस पर आर का तोड़ देगा और डेट सो तो वह मुह से बोल कर मारता है बाई डेट सो यादव जी मुह से बोल कर मारती हैं तो बंगरादेश के गेंस्टून को डेफिनली डेब्यू करा दिया जाएगा तीन मैचेस हैं तो यह सुरिया एक ही प्लेइंग 11 से मुझे नहीं लगता करेगा सुरिया जिसके समगा कप्तान है न मुझे लग रहा है कि जिन जिन के डेब्यूस है न वो सब के डेब्यू करवा देगा यह थोड़ा चीजों को चेंज चेंज करता रहता है एक्सपेरिमेंट्स करता रहता है सुरिया इसी विदे से तो यह काम्याब है बहल ज़दा खुद तो बड़ा जबरदस टी-20 का बैटर है लेकिन कप्तान अबिश्यक शर्मा अबिश्यक शर्मा को देखके काफी लोग खुश हो रहें कि हाँ यह आव आया साई टी-20 वाला टी-20 वाले को टी-20 में मौका मिला है तो ठीक मायंक यादव दिस इस दगाई स्पीड स्टर तो एंडबे नाम है हमने बहुत इंजॉई किया जितना भी स आई-पी-एल में तो जितना भी इस क्खेला कमाल का खेला बहुत ही शांदार और वहतीन इसने बालिंग करवाई तो फासट बालिंग में जो फास्ट है तो फास्ट के नाम के साथ इνसाफ होना चाहिए 150 पलस वाला जो फास्ट बालर होता है तो फास्ट तो उसी को प logic कर चलते जा रहे हैं तो इसको देखके अच्छा लगेगा कि इसका डेप्यू हो और ये उसी रफ़तार से बालिंग करता हुआ नज़र आई उसी रफ़तार से जो हमने देखा तो आप इंडिया के पास ये वला हिसाब कितब है जो पहले हमें पिछले काफी अरसे में नहीं जो खेल गे तो खेल गे लेकिन आप यहां पर ऐसा नहीं है तो इस नाइस तुसी यह प्राग है मिडल और में खेलेगा यह बालिंग कर लेता है बलके यह अभी शक से तो आगी इसको रखेंगे को किस नहीं काफी अच्छी बालिंग की अभी सी लंका में हेस गोड फिर पोटैंशल दिखाया था कोई अब इसलेक्ट होाथा शदीब सिंग है इसמोफ वर्ड काप में कमाल किय इसने विक्टぜ दो खेल इंड़रू का तीन टीट्वंटी में जो खेले रहेंगे उनका स्कॉर्ड आगर बड़ा कोई पटाका किसम को स्कॉर्ड को देखे नहीं मुझे एक चीज समझ आई है तीट्वंटी में खिलाओ यंगसर्स को मतलब इंडिया ने फिर मोका दे दिया यंगसर्स को लेकिन हमारे फिसी भी मोले टिटरिम् cambiar उस घंटे ने आई तक टीटवंटी वर्ल्ट कप हीस्टरी में चकहत इंग जाए बेखेशिक शर्मा हां इंडिया उसको देख हे रगले टीट वंटी वर्ल्ट कप के लिए उसको पगड़ निटिश कुमार रडी इस सालने एक एक हंगामा मचा है लड़का मैं थोड़ी खेला था लेकिन अपने पहले मैं आज में इसने बजा गए राखे थी सब की मयां की यादव यादा ना इसने कितनी तेज बॉल की थी बीसी से कंसिस्टेंट मोके दे रहा है यंगस्टस को अम गंटा के पीसी भी वालो प्रैशर कुकर बोड आप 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 कब करोगे कॉमड़ी बोड पाकिस्टान कॉमड़ी बोड भाई आप अपने यंगस्टस को का मोका देगो है हमारी अभी टीट्वंड की कोई लेमन त्यार कर लो बापा राजान लिपस्टिक उपन करेगा उसमें भी बेडा हरक होगा टीम का और यह दोनों उपन कर जाएंगे तो दो क्योंकि उनकी पेस है लिथाल जो पेस कहा जाता है और रिगुलर स्पीड में बोल कर देना मतलब कह सकते हैं कि कोई छोटी बात नहीं है लेकिन मैं गया दब जिसकर के से बोलिंग कर रहे थे उसके बाद इंजिड होगे फिर आपर बोलिंग के आप इंजियरी के बाद उत आप मिशना कर सकते हैं मैं रुपता हूं जल्दी मिनवा नेगुड का साथ अब तक के लिए जय हैं पन्दमात रहां